कि Airport अफ्रेश्ट है अबताइंग है और दोस्तों कैसे को बढ़े हैं और संद सब धीक ठाक आज आप लोग को बताएंगे बाइक कंप्रेशर के बारे में और कॉम्प के बारे में आर श्क्रणीग देखो यह है गरारी यह इंजन से अटेच रहता है यह इंजन से अटेच रहता है इसके अंदर है सब बेरिंग यहां जाता है यह जो पाइप है यह वाला यह जो पाइप है यह किलिनर से अटेच रहता है यहां सहावा घीचता है इसको फिल्टर करके तब यहां से इंजन में भेशता है ठीक है दोस्तों यह इधर हो गया यह भी वाला इंजन से अटेच रहता है इसको बोलते हैं यह कंप्रेसर यह इसके बारे में समझाते हैं यह चीज़ क्या है इसे बोला जाता है इस इंजन से अटेच रहता है इस देखो ऐसे चलता है यह पाइप द्वारा जाता है इस्टेरिंग बक्स में इस बक्स से जाता है प्रेसर बनाता है प्रेसर बना कि यह पाई बेशता इस्टेरिंग बक्स में इस्टेरिंग बक्स में जाता है तो इस्टेरिंग से कटाई होती है वह से दोस्ति यह इसलिए है जिसमें इस्टेरिंग आयल डलाता है कि अगे दोस्तों इदर सफाई हो रहे है वेज़ भाइश सफाई कर रहे है यह डीजल पम्प की सफाई हो रहे है जोस्तों इसका सीस्टम बतार कुरा नया हो गया यह तो सोलर नाइट है जह एक किसे का पाइप आया सब्सक्राइब लाता है इसमें इसमें डीजल से लाता है इंजन कंप्रेसर में और है बसे आए गाड़ी घाइब दोस्तो इसे में बाइब राता है परый केया द्ची पर दोस्तों अच्छे तरा के शवाइब हो गया है अच मंपरेसर 侧ान एक दोस्तों देखका है यहांसे बंद रता है यह जूछी फैस्टों यह सोलो नाईट है यह स्वुछी बंददैर जाते के पूल जाती है जब चाबी उप करें गेंगे तहरो चाबी अप करेंग निजा बंद हो जातीथ। हम देखा रहें पणिए हो अच्छे तर्च साफ हो गया है यौशी अब यह लगीग servis पेग्फ देखो दोस्तों यह डीजल पाइप है यह फिल्टर में लएult है इस अधर से हो गया है डीजल उसमें भी लिखना चाहिए उसमें भी लिखा होगा बोल्ट पे वह इसी में लगएगा और यह वाला है वह भी इसी में लगएगा यह सी वाला है चरो लगाओ भाई दोस्तों डीजल पंप लग रहा है इसे लग रहा है बैठ गया लारे नट दे